Rising wedge chart pattern. Rising wedge एक बेरिश रिवर्सल पैटर्न होता है, जिसमें प्राइस धीरे धीरे ऊपर की तरफ मूव करता है, लेकिन उसके हायर हाई और हायर लो दोनों की दूरी घटती जाती है। यह इंगित करता है कि ऊपर की ओर मूवमेंट में कमजोरी आ रही है और संभावित Breakdown का संकेत है। इस पैटर्न का अंत प्राइस के निचले ट्रेंड लाइन को तोड़ने पर होता है, जो एक गिरावट, डाउन ट्रेंड का प्रारंभ होता है। Formation. एक Higher Highs, स्टॉक लगातार उच्च स्तर, Higher Highs बना रहा होता है, लेकिन यह ऊपर की ओर बढ़ने की गति धीरे धीरे कम होती जाती है। दो Higher Lows, इसी समय स्टॉक निचले स्तर भी बना रहा होता है जो पहले की तुलना में थोड़ा ऊपर होते हैं, Higher Lows, जिससे वेज का निचला हिस्सा बनता है। तीन ट्रेंड लाइन, इन हायर हाई और हायर लो को जोड़ने पर दो अपवर्ड ट्रेंड लाइन बनती हैं, जो एक संकुचित, कन्वर्जिंग वेज के रूप में दिखाई देती हैं। Rising Wedge की psychology. बुल्स का संघर्ष। शुरुआती चरण में बुल्स, खरीदने वाले, प्राइस को ऊपर की ओर धकेलते हैं, लेकिन धीरे धीरे उनकी ताकत कम होने लगती है। यही कारण है कि उच्च स्तरों पर प्राइस ज्यादा तेजी से नहीं बढ़ता। बेरिश सिग्नल। वेज के अंत में बुल्स कमजोर पड़ने लगते हैं और बेयर्स, बेचने वाले, प्राइस पर हावी हो जाते हैं, जिससे पैटर्न का Breakdown होता है। निवेशकों का मनोविज्ञान। निवेशक पहले प्राइस को ऊपर जाते देखकर आशान्वित होते हैं, लेकिन जैसे ही प्राइस ट्रेंड लाइन को तोड़ता है, डर और घबराहट के कारण बेचने का दबाव बढ़ जाता है। Breakdown. Breakdown तब होता है जब प्राइस निचली ट्रेंड लाइन को तोड़ता है। यह पैटर्न तब सबसे विश्वसनीय होता है जब यह ट्रेंड लाइन टूटने के बाद स्पष्ट गिरावट दिखाता है। volume का महत्व। Breakdown के दौरान volume में वृद्धि होनी चाहिए। volume का बढ़ना इस बात की पुष्टि करता है कि Breakdown वास्तविक है और निवेशक बड़ी संख्या में बिकवाली कर रहे हैं। अगर volume बढ़ता है तो यह एक सशक्त बेरिश सिग्नल होता है। एंट्री पॉइंट। जब प्राइस निचली ट्रेंड लाइन को तोड़ देता है, उसी समय एंट्री लेना उपयुक्त होता है। यह बिंदु संभावित रूप से सबसे सुरक्षित होता है क्योंकि Breakdown हो चुका होता है और गिरावट की संभावना बढ़ जाती है। स्टॉप लॉस। सुरक्षित स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस को ऊपर की ट्रेंड लाइन के थोड़ा ऊपर सेट करना चाहिए या स्टॉप लॉस को रिसेंट हायर हाई से थोड़ा ऊपर सेट करें। इसे एक से दो परसेंट या एक निश्चित संख्या से ऊपर रखा जा सकता है। टारगेट। टारगेट आमतौर पर वेज की ऊंचाई के बराबर होता है।
या रिस्क टू रिवार्ड रेशियो के आधार पर आप अपने टारगेट की गणना कर सकते हैं। अगर आपका रिस्क चालीस रुपये है और आप एक अनुपात दो रेशियो का पालन करना चाहते हैं तो आपका रिवार्ड कम से कम दो गुना होना चाहिए। उदाहरण, मान लीजिए एक स्टॉक एबीसी का प्राइस एक हजार रुपये से ऊपर की ओर मूव करना शुरू करता है और यह एक Rising Wedge Pattern बना रहा है। स्टॉक धीरे धीरे हायर हाई और हायर लो बना रहा है। एक trend line, upper trend line higher highs. Stock ने पहले एक हजार रुपये पर एक हाई बनाया, फिर यह बढ़ता है और एक हजार पचास रुपये, एक हजार एक सौ रुपये, एक हजार एक सौ पचास रुपये पर Higher Highs बनाता है। पहला हायर हाई एक हजार पचास रुपये, दूसरा हायर हाई एक हजार एक सौ रुपये, तीसरा हायर हाई एक हजार एक सौ पचास रुपये। इन तीन Higher Highs को मिलाकर आप एक अपवर्ड ट्रेंड लाइन बना सकते हैं। यह लाइन दिखाती है कि प्राइस ऊपर जा रहा है, लेकिन गति में कमी आ रही है क्योंकि अंतर कम होता जा रहा है। दो trend line, lower trend line higher lows. Stock धीरे धीरे हायर लो भी बना रहा है। उदाहरण के लिए प्राइस एक हजार रुपये से ऊपर जाकर पहले नौ सौ अस्सी रुपये पर गिरता है, फिर एक हजार बीस रुपये और एक हजार अस्सी रुपये पर हायर लो बनाता है। पहला हायर लो नौ सौ अस्सी रुपये, दूसरा हायर लो एक हजार बीस रुपये, तीसरा हायर लो एक हजार अस्सी रुपये। इन हायर लो को मिलाकर आप निचली ट्रेंड लाइन बना सकते हैं जो वेज का निचला हिस्सा बनाती है। तीन price movement. स्टॉक धीरे धीरे इस Rising Wedge के अंदर मूव कर रहा है। अब प्राइस एक हजार एक सौ पचास रुपये तक पहुंचने के बाद फिर गिरने लगता है। यह फिर से निचली ट्रेंड लाइन के पास पहुंचता है जो एक हजार अस्सी रुपये है। चार Breakdown. Breakdown तब होता है जब प्राइस एक हजार अस्सी रुपये की निचली ट्रेंड लाइन को तोड़ देता है। जैसे ही यह Breakdown होता है, यह संकेत मिलता है कि प्राइस और गिर सकता है। पाँच trading setup. Entry point. जैसे ही प्राइस एक हजार अस्सी रुपये की ट्रेंड लाइन को तोड़ता है, एंट्री लें। स्टॉप लॉस एक हजार एक सौ पचास रुपये पर ऊपर की ट्रेंड लाइन के थोड़ा ऊपर स्टॉप लॉस सेट करें। टारगेट वेज की चौड़ाई जितनी होनी चाहिए। यदि वेज की चौड़ाई एक सौ पचास रुपये है, एक हजार एक सौ पचास रुपये से एक हजार रुपये तक, तो आपका टारगेट एक हजार रुपये या उससे कम हो सकता है। छः volume confirmation. Breakdown के समय volume में बढ़ोतरी होनी चाहिए, जिससे यह संकेत मिले कि Breakdown सही है।
सात, money management. Risk to reward ratio एक बजकर दो मिनट या उससे अधिक हो, ताकि जोखिम कम और संभावित मुनाफा अधिक हो। स्टॉप लॉस और टारगेट को ध्यान में रखते हुए सही पोजीशन साइज ले, ताकि नुकसान सीमित हो। संक्षेप में, Rising Wedge Pattern में प्राइस ऊपर बढ़ता है लेकिन कमजोर गति के साथ, और जब यह निचली ट्रेंड लाइन को तोड़ता है तो गिरावट की संभावना बढ़ जाती है। एक काल्पनिक उदाहरण है जो आपको दिखाता है कि कैसे पैटर्न बनता है और ट्रेडिंग निर्णय लेते समय इसका उपयोग कैसे किया जा सकता है। वास्तविक बाजार स्थितियों में हमेशा तकनीकी विश्लेषण और जोखिम प्रबंधन का पालन करें।